दोस्तों आज की वीडियो इसके अदर हम बात करने वाले हैं कि एंडर कि-स शनिके चेंज आने वाला है अभी तक जो हमनेडिस्टरी के अदर व्हेट अग्रूह से आप अब जो है हमें disc related देखने को मिलेंगे basically वो डिस्क जो आपकी वेहिकल के लिए बहुत important है और बहुत आपकी वेहिकल की लुक को enhance करता है BAS7 के अंदर जो है इनके particular matters को capture करना एक standard norm की तरह आर गया है इस norms के अंदर हमें particular matter जो हमारे brakes से निकलते हैं which is around PM 2.10 and PM 2.5 इसको capture करना बहुत ददा important है और इसको capture करने automotive industries बहुत सारे changes कर रही है क्या changes हो रहे हैं किस तरही किसे हम brake disc को change करें technology के अंदर वो सब जो है इन-depth इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सबसे पहले अगर background की बात करी जाए तो WHO के according PM 10 and PM 2.5 जो हमारी वेहिकल से जो निकलते हैं especially हमारे brakes से वो 30% constitute करते हैं हमारे total PM Particulate Matter के pollution से वेहिकल के अंदर अगर आप बात करी जाए इसको capture करने की इसको capture करना important इसलिए है क्योंकि इसको अगर हम breathe कर लेते हैं हमें cancer and respiratory problems दोनों issues हमें देखने को मिलते हैं human body के अंदर which is most important to capture and which is most important to eliminate तो BS7 के अंदर एक standard की तरह इसको लाया गया है और सबसे पहले हमें basic समझने की जरूरत है कि automotive industry के अंदर brake system काम कैसे करता है अब brake system को जो है basically हम दो section में बाठ सकते हैं एक हमारा IC engine का section है दूसरा है हमारा electric vehicle का section IC engine के section के अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे fully mechanical system होता है जहाँ पे आपके levers की तरू आपके hydraulic या mechanical brakes आपके disc and drum configuration को control करते हैं और यह कानेटिक मास को देखते वे बनाया जाता है कि हमें जो body rolling body है उसको stop करने के लिए कितना बड़ा हमें disc चाहिए किस तरीके के brakes लगेंगे कितना बड़ा dream configuration होना चाहिए अगर मास जादा है speed जादा है तो हम आगे पीछे दोनों तरफ जो है disc and disc का configuration देखते हैं यहां से हमारा सबसे ज्यादा abastus material release होता है जिसका basically हमारा brake pad बनावा होता है इस problem को eliminate करने के लिए हम दूसरे basket में जाते हैं जहां पर basically हमारा EV आता है और hybrid vehicles आता है कि यहां पर basically हमारे disc की life होती है यह brake pads की life होती है वो eliminate होती है क्योंकि जब आपकी vehicle जब road पर चलती है तो वहां पर dust particles, road salts जब यह सारी खटा होता है disc के उपर उसकी तरफ से जो है अगर हम उसको साफ नहीं कर रहे जो basically हमारा यहां पर mechanical system कर रहा था brake pads के थुरू अगर इसको clean नहीं करते हैं तो हमारे यह rusting के चांसे ज़ादा देखने को मिलते हैं तो एक तरफ हमने technological change किया तो वहां पे भी हमें problem देखने को मिलता है एक हमारा जो normal vehicle system है उसके अंदर भी हमें problem देखने को मिलता है तो इन सब चीजों से देखते हुए जो है automotive industry ने brake pad के अंदर revolution लाना शुरू करा सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो इस PM पार्टिकुलेट मैटर को capture करने के लिए automotive industry ने try किया पर्टिकुलेट फिल्टर अब पर्टिकुलेट फिल्टर को जो है तो वेहिकल को buy करना या वेहिकल को sell करना एक बहुत बड़ा issue हो जाता है OEM के लिए दूसरा हम ने try किया कि non-abestus material को use करा अब non-abestus materials जो है basically हमारे organic material होते हैं चाहे वो glass के बने हो सकते हैं silica के बने हो सकते हैं rubber के बने हो सकते हैं उसकी वज़े से issue यह आ रहा था कि हमारा upsprung weight अगें डिस्क का बढ़ रहा था क्योंकि अबस्ट्रेस material को हम यूस कर रहे था हमारा material का size बड़ा हो रहा था उस बड़े size होने की वज़े से हमारा सबस्र बड़ा issue जो क्रियेट हो रहा था हमें इसके अंदर हाड material यूस करने चाहिए यहां पर हमने अलिमिनियम को यूस किया और सिलिकन कारबाइट का यूस किया इसकी वज़े से इसकी कॉस्ट ब्रेक पैड की बढ़ रहे थी विच वेकिंग इट मोर अंकॉमफर्टेबल तो सेल एंद इसकी वज़े से इसको हमने इलिमिनेट कर दे तो तीन चीजे जो है बेसिकली अटोमोटिव इंडस्ट्री ने ट्राई करी ब्रेक पैड से रिलेट ने कोशिश करी ताकि हम अपने डिस्क की टेक्नालोजी को इंप्रूफ कर सके अगर आपकी वेहिकल के जो डिस्क हैं उसके अंदर वीरिंग रिजिस्टेंट जादा रहेगा तो वहां पे हमारे अबस्टेस मेटियल जादा घिसेंगे और उसकी वज़े से पीम बढार पावडर पार्टिकल्स ही है हमारे दो ऐसे मडीरल होते हैं टंक्स्टन आंग्सौन टैसे ऐक्ट मनाटें इसको जो है इसको यह फो आप स्व violet पाटिकल्स पे यह पाभई परिहांए जो है उसको फिटक्टर नहीं है उसको जब ऑवह 몰ते हैं तो वहांपे जो है जो rough surface बनती थी उसकी वज़े से manufacturing process और बढ़ जाती थी कि जिससे हमें उसको plane करने की या सको finish देने की ज़रूरत पड़ती थी दूसरा problem था हमारा heat up zone अब heat up zone की वज़े से क्या था कि कभी कभी laser की विम इतनी द्यादा heat up कर देती थी उस सर्फेस को कि वह बेस लेर को भी जो है basically effect करने लगता था effect के वज़े से क्या था कि वह micro structural change आने लगते थे उसके अंदर distortion आते थे material की property चेंज हो जाती थी जिसकी वज़े से पूरे का पूरा डिस्क जो है वह अपनी properties को लूज कर देता था और वह बहुत डेंजरस बन जाता था दिस्क हमारी वहिकल में यूज करने के लिए और बहुत डामेज कर देता हो पूरे system को इस वज़े से जो है heat up zone की वज़े से जो है web core जो basically हमारे लिए बहुत important process है जो basically disk technology को revolutionize करेंगा इसके अंदर हमने बहुत सारे changes की है इसको देखते वे जो है हम heat up को control कर पा रहे तो उसकी वज़े से जो है यहाँ पर फिनिश मिलती थी दूसरा सबसे बड़ा चीज हमने जो इसके अंदर इंटर्ड्यूस किया यह इंटर्ड्यूस कि हमने जो powder particles हैं उनको preheat करना शुरू करा laser में डालने से पहले उसकी वज़े से क्याता है कि पार्टिकल प्रॉपर तरीके से प्रीटेड रहते थे जब वह material की उपर जाके लगते थे या heat up जोन पर जाते थे तो वह अच्छे से वहां पर mix हो जाते थे सेट हो जाते थे और उसकी वज़े से जो हमें फिनिश बहुत प्रॉपर देखने को मिलती थी तो इन दोनों ची से ही जो है बेसिकली हमारी विए रजिस्टेंस एंड अज वाला डॉक्तिलिटी जो मिलती है हमारे ब्रेक पैड डिस्क को उसको हम यहां पर मिंटें कर पा रहे हैं और इसकी वज़े से ही जो है अब वेब को जो है आने वाले आटमोटिव इंडस्ट्री के अंदर पी एम क कि अगर मैं बात करूं तो जो इसकी तिकनेस रहती है वो 60-120 मीटर्स की रहती है इसके अंदर जो हम दो माटिरियल करते हैं क्रोमियम और निकल काम यह रहता है कि वो इसकी ऑक्सिदेशन की प्रॉपर्टी को रिडियूस कर देता है जिसकी वाज़े से हमें को नहीं मिलता और निकल जो है बेसिकली इसको डॉक्टाइल एंड तफनेस देता है विच बेसिकली मेक्स इट डूरेबल और इन्हांस इंटर्म्स अव उसिं दिस माटिरियल और जो इसकी प्रॉपर लेरिंग को भी प्रॉटक्शन देता है इसकी तिकनेस रहती है वो 60-120 माइक्रो मीट मेटर मेटर की रहती है इसके उपर आता है हमारा जो यूजिबल या वरकिंग एर रोती जिसको हम बोलते हैं विर रिस्टेंस लेयर यहां पर जो इसकी तिकनेस रहती है वो 200-300 माइक्रो मीटर रहती है इसकी अंदर जो है बेसिकली हमारा तंग्स नं कार्बाइड रहता है अगर मान लीजे कि इसकी टॉप लेर स्क्राइच भी हो जाती है तो इसके बाद इसकी टॉप लेरिंग प्रॉपर्टी उसको मिंटेन कर पाते हैं इन दोनों की वज़े से हमें इसकी सारे ड्वांटेजिस को मिल रहे हैं कि यहां पर इसकी प्रॉजिन लाइफ की जल्दी वह करोड़ नी हो का दूसरा इसकी वीरिंग को जो है हमने स्मूथ एस वहल आज हार्ड कर दिया जहां पर हमारे अबस्टेस माटीरियल ज्यादा रिल यूरो सेवन स्टैंडर्ड और हमें इस तरीके डिस्क टेकनोलोजी की वह देखने को मिल सकता है तो आपको क्या लगता है कि किस तरीके से आटोमोटिव इंडेस्ट्री बिहेव करेगी और क्या आपको इसका फ्यूचर दिखाए देता है मुझे जरूर कमेंट करके बताए अगर आप कोई वीडियो चलेगी तो इसको लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को यहाँ पर जो हम ऐसे टेकनोलोजीकल वीडियो के बारे में बात करते रहते हैं और बेल आइकोन को दबाना ना भूलें नेक्स्ट आप किस टॉपिक के वर वीडियो